Welcome to Edu Simple.
अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इस वीडियो में हम हिस्ट्री और Political Science का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे पूरी वजाहत के साथ। ये सितंबर अक्टूबर का रिसीव कोर्स का क्वेश्चन पेपर है हमारे पास 2021 का, तो इसे हम पूरी वजाहत के साथ सॉल्व करके बताएंगे। पहले हिदायत देख लीजिए, तमाम सरगर्मियाँ सवालात हल करना लाजमी है। बाएं जानिब की अदद जो है तो वो नंबर को बताते हैं और खुशखती का ध्यान रखिए वगैरह जो ये आपकी हिदायत दी हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले सवाल नंबर एक का ए, कौसन में दिए गए मुनासिब अल्फाज चुनकर बयान को दोबारा लिखिए। बयान को दोबारा लिखना है। आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज नामी किताब खाली जगह ने लिखी। किसने लिखी थी ये किताब? माइकल फोको ने। नेक्स्ट, दुनिया का सबसे कदीम अजायब घर खाली जगह शहर की खुदाई के दौरान दरियाफ्त हुआ। इसका जवाब है उर। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, रियासत महाराष्ट्र के पहले वज़ीर आला खाली जगह की कारकर्दगी में मराठी उल मराठी दायरातुल मुआरिफ की तख्लीक का आगाज़ हुआ, यशवंतराव चौहान की। नेक्स्ट, मंदरजा ज़ैल मंदरजा ज़ैल से हर ग्रुप की गलत जोड़ी पहचान कर लिखिए। आपको एक साइड में इनके जो मुफक्किरीन हैं उनके नाम दिए गए हैं और उनकी लिखी हुई किताबें का नाम दिए गए हैं। तो इसमें सही जवाब क्या होगा, जो आप गलत जोड़ी लिखना है अपने को, तो इसका जवाब है option four Karl Marx. Karl Marx ने कौन सी किताब लिखी थी? दास कैपिटल, और यहाँ पे गलत दिया हुआ है तो ये जोड़ी गलत है। नेक्स्ट, महाराज सियासी महाराज सियासी राव सयाजी राव यूनिवर्सिटी दिल्ली में, यहाँ पर एक साइड में यूनिवर्सिटी के नाम है और एक तरफ शहरों के नाम है। तो आपको बताना है कि कौन सी जोड़ी गलत है जिसमें शहर के नाम गलत बताया गया है। तो देखिए यहाँ पर इसका सही जवाब है ऑप्शन वन। ये जो है यूनिवर्सिटी ये कहाँ है? बड़ौदा में है। नेक्स्ट, एक साइड में अखबार के नाम दिए हुए हैं और एक साइड में एडिटर के नाम दिए हुए हैं, तो आपको सही जवाब इसमें से बताना है। तो देखिए इसका सही जवाब है ऑप्शन टू दर्पण। दर्पण को किसने लिखा था? भाऊ महाजन ने लिखा था। भाऊ भाऊ महाजन जो थे उसके एडिटर थे। तो यहाँ पर जो गलत दिया हुआ है बाल शास्त्री लिखा हुआ है, तो ये रॉन्ग है, तो इसको आपको लिखना है। नेक्स्ट, मंदरजा ज़ैल तसव्वुराती खाका मुकम्मल कीजिए। ये खाका दिया हुआ इधर इनके मुफक्किरीन के नाम और इनकी लिखी हुई किताबें, तो इसको किस तरह से मुकम्मल करेंगे हम आपको बताते हैं।
तो देखिए यहाँ दिया हुआ है मुफक्किरीन के नाम और उनकी लिखी हुई किताबें। पहला देखिए, James Mill the history of British India, James Grant Duff ने लिखा था the history of Maratha, Mount the history of India किसने लिखा था? माउंट स्टुअर्ट। और एस ए डांगे ने लिखा था कि लिखी हुई किताब है प्रीमेटिव कम्युनिज्म टू स्लेवरी। और इस किताब जो आपको लास्ट में दी हुई है हु वर दश, इस किताब के जो लास्ट में जो किताब का नाम दिया हुआ है, इसके जो लेखक है वो कौन है? डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर। नेक्स्ट देखिए, मंदरजा ज़ैल तसव्वुराती खाका मुकम्मल कीजिए। महाराष्ट्र के सर्द मकामात। और नेक्स्ट दूसरा है मंदरजा, ये भी बिल्कुल वैसे ही है और यहाँ पर आपको बताना है भारत के ज़राए इबलाग कौन कौन से थे। आंसर लिखिए, एक साइड में लिख लीजिए आप कोयना, कोयना नगर, राजीपुर, भाटघर और जायकवाड़ी। ये क्या है? महाराष्ट्र के सर्द मकामात है। अगला देखिए, भारत के ज़राए इबलाग कौन कौन से थे? पहले अखबार, फिर रिसाले, फिर आकाशवाणी और फिर दूरदर्शन। नेक्स्ट, मंदरजा ज़ैल इस्तिलाहात की वजाहत कीजिए, कोई दो, कोई दो करना है। एलनस निज़ाम, दस्तावेज़ात के मुहाफ़िज़ खाना या ज़राई सयाहत। तो इसका जवाब हम देखेंगे सेकंड और थर्ड का। जवाब इस तरह लिख सकते हैं आप, पहले पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। दस्तावेज़ात के मुहाफ़िज़ खाने में पुराने और अहम कागजात, फाइलें, पुरानी फिल्में वगैरह महफूज रखी जाती है। और नेक्स्ट, भारत के दस्तावेज़ात का कौमी मुहाफ़िज़ खाना खाना दती में है और दिल्ली में है और हर रियासत में आज़ाद दस्तावेज़ी मुहाफ़िज़ खाने मौजूद है। तीसरा है ज़र्री सियाहत।
ज़र्ई सियाहत ज़राअत और ज़राअत से मुतअल्लिक़ सरगर्मियों को देखने के लिए किया गया सफ़र ज़र्ई सियाहत कहलाता है। हालिया ज़माने में बड़े पैमाने पर ज़र्ई तहक़ीक़ात हो रही है। इस काम के लिए पूरे भारत में ज़र्ई तहक़ीक़ाती मराकिज़ और ज़र्ई यूनिवर्सिटियाँ क़ायम की गई है। किस फ़सल के लिए कौन सी मिट्टी मुनासिब है, इसका मेयार केंचुआ ज़राअत, खेत खेतों में तालाब, फलों के बाग़ात वगैरह सरगर्मियाँ अंजाम दी जाती है। बारिश का तनासुब कम होने के बावजूद इसराइल जैसे छोटे मुल्क ने ज़र्ई शोबे में ज़बरदस्त तरक्की की है। इनकी मालूमात हासिल करने के लिए किसान, तलबा और शहरी लोग वहाँ जाते हैं। दीगर ममालिक में भी लोग आते हैं। इस वजह से ज़र ज़र्ई सियाहत तेज़ी से फ़रोग़ पा रही है।
तीसरा देखिए, मंदरजा ज़ैल बयानात की वजूहात के साथ वजाहत कीजिए, कोई दो वजूहात भी बतानी है आपको कि सही है या गलत है, और इसके आपको वजाहत भी करनी है। कोई हम कोई दो करना है आपको, सारे बताएंगे इंशाल्लाह। पहला देखिए, टेक्नोलॉजी की तारीख का मुताला ज़रूरी है, ज़रूरी क्यों है?
इसका जवाब आप इस तरह लिख सकते हैं पॉइंट वाइज। लाखों बरसों की पेशरफ्त में इंसान तरक्की के हर मरहले पर नई नई महारतें हासिल करता गया। पत्थरों से हथियार बनाते हुए ज़रूरी मशीनों की जानिब पेशरफ्त की और साइंस की दुनिया तक आ गया। ज़रूरी पैदावार, अशिया की पैदावार, तामीरात, इंजीनियरिंग वगैरह में तब्दीलियाँ होती गई। मशीन कारी की वजह से पैदावार में इजाफ़ा हुआ। इनकी सारी तरक्कियों को समझने के लिए हमें टेक्नोलॉजी की तारीख़ का मुताला करना होता है।
नेक्स्ट देखिए, दौरे हाजिर में गैर मुल्की सफ़र की शरह में इजाफ़ा हुआ है।
इसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते हैं, बहरी जहाज़, रेलवे और हवाई जहाज़ जैसे आमद रफ्त के ज़राए की तरक्की की वजह से दौरे हाजिर में मैं बैनुल अक़वामी सियाहत आसान हो गई है। साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की और मआशी आज़ादी की वजह से दुनिया सिमट गई है। उसूल तालीम, कारोबार, फ़िल्मों की शूटिंग जैसे मुख्तलिफ़ असबाब की बिना पर लोग दुनिया भर में घूमते फिरते हैं। इस वजह से मौजूदा ज़माने में लोगों के गैर मुल्कों को जाने का तनासुब पहले के मुकाबले में बढ़ गया है, जिसकी वजह से गैर मुल्की सफ़र की शरह में इजाफ़ा हुआ है। तीसरा, ज़राए इबलाग से हासिल शुदा मालूमात का तहकीकी जायज़ा करना पड़ता है। इसका जवाब इस तरह से लिख सकते हैं पॉइंट वाइज। ज़राए इबलाग से हमारे सामने आने वाले मालूमात का मैच होना ज़रूरी नहीं। मालूमात देने वाले ज़राए इबलाग का मकसद सरकारी पॉलिसी, साबिक हालात जैसे कई पहलुओं पर नज़र रखना ज़रूरी होता है। मालूमात में ज़राए इबलाग के मफरूज़ात और नुक़्ता नज़र भी शामिल रहता है। जर्मनी के हफ्ता रोज़ा स्टर्न में हिटलर के खुद नविश्त रोज़नामे के बाज़ इक़्तिबासात शाये किए गए। बाद में इस रोज़नामे का का जाली होना साबित हुआ। इसलिए ज़राए इबलाग से हासिल होने वाली मालूमात का तहकीकी तज्ज़िया करना पड़ता है। और देखिए नंबर फोर है, दौरे हाजिर में खेलों की मईशत बदल गई है। इसका जवाब इस तरह से लिखिए आप। बीसवीं इक्कीसवीं सदी में खेलों की आलमकारी हुई है। तमाम मुकाबलों की रास्त नशरियात दुनिया के कोने कोने में बैक वक्त होती है। इसलिए शौकीन खिलाड़ी सीखने के लिए और नाज़रीन तफरीह के लिए इनके मुकाबलों को देखने के लिए आते हैं। नाज़रीन का एक बड़ा तबका इन मुकाबलों को टीवी पर भी देखता है। इसकी वजह से कंपनियां बड़ी बड़ी रकमें खर्च करके खेलों की नशरियात के दरमियान अपनी पैदावार की इश्तिहारात दिखाती है। इन सारी वजूहात की बिना पर आज खेलों की मईशत बदल गई है।
नंबर फोर है, दर्ज ज़ैल इक़्तिबास का बगौर मुताला करके दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। चार नंबर का क्वेश्चन है। पहले जो आपको पैराग्राफ दिया गया है इसको पहले बगौर पढ़ लीजिए। तो देखिए हम इसे पढ़ेंगे। मेजर ध्यानचंद भारतीय हॉकी खिलाड़ी और कप्तान थे। इनकी कप्तानी में 1936 में भारतीय हॉकी टीम ने बर्लिन में मुनक्किद ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता। इससे पहले 1928 और 1932 में भी भारतीय हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल जीते थे। इस वक्त ध्यानचंद भारतीय हॉकी टीम के एक रुकन थे। उनकी यौम पैदाइश उनतीस अगस्त को कौमी खेल के दिन तौर पर मनाया जाता है। उन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है। उन्नीस सौ पैंसठ में हॉकी के शोबे में इनके कारनामों के एतराफ़ में उन्हें पद्म भूषण एज़ाज़ से नवाजा गया। तो देखिए अब ये जो आपने पैराग्राफ पढ़ लिया, इस पर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला है, हॉकी का जादूगर किसे कहते हैं? मेजर ध्यानचंद को। 1936 में ओलंपिक मुकाबले किस शहर में मुनक्किद हुए थे? बर्लिन में। और हॉकी इस खेल के बारे में अपने ख्यालात का इजहार कीजिए। इसमें आपको बताना है कि कौम हॉकी जो है वो हमारा कौमी खेल है, इसमें कितने खिलाड़ी होते हैं, कब इसकी ईजाद हुई वगैरह वगैरह, जो भी आपके ख्यालात हैं वो आप बता सकते हैं। सवाल नंबर पाँच, दर्ज ज़ैल के मुफस्सल तौर पर जवाब लिखिए कोई दो। तारीख़ नवीसी में मशहूर मुअर्रिख वी के राजवाड़े की खिदमात बयान कीजिए। इसका जवाब लिखना है आपको।
जवाब इस तरह से लिखेंगे, तारीख़ नवीसी ज़ुबानों का तारीख़ी और तकाबुली जायज़ा, अल्फाज के असल इश्तिक़ाक़ वगैरह का इल्म, क़वायद का मुताला करके मराठी ज़ुबान में तहरीर करने वाले मुअर्रिख की हैसियत से वी के राजवाड़े मशहूर है। उन्होंने अपनी तारीख़ ख़ुद लिखने पर ज़ोर दिया। उन्होंने मराठों की तारीख़ माख़ज़ के उन्वान से बाईस जिल्द में तरतीब दी। उनका नज़रिया था कि तारीख़ सिर्फ सियासी उथल पुथल, हुकूमत हासिल करने के दाव पेच और जंगों से मुताल्लिक़ हक़ाइक़ नहीं बल्कि माज़ी में साज की अहमियत हिमा पहल ज़िंदगी की अक्कासी है। उन्होंने असली दस्तावेज़ात के ज़रिए तारीख़ लिखने पर ज़ोर दिया।
नेक्स्ट है, कुतुब खानों का इंतज़ामिया क्यों अहम है? जवाब इस तरह से लिख सकते हैं, कुतुब खानों का मतलब महज़ किताबें जमा का मजमुआ नहीं है, ज़ख़ीरे की गई किताबों का नज़्म नस्क करना भी अहमियत रखता है। किताबों को एक मखसूस निज़ाम के तहत तरतीब देने से क़ारीन को अपनी मतलूबा किताब आसानी से मिल सकती है। ये फ़ौरन बताई जा ये फ़ौरन बताया जा सकता है कि कौन सी किताब किस कहाँ रखी है। इस वजह से किताबों को तलाश करने में लाइब्रेरी में इंतज़ाम करने वालों और क़ारीन दोनों का वक्त बर्बाद नहीं होता। मुनज़्ज़िम जानकार हो तो लाइब्रेरी में उम्दा किताबों का ज़ख़ीरा किया जाता है। इसकी वजह से ज़हीन क़ारीन को उम्दा किताबें मिल सकती है। इसलिए कुतुब खाने का इंतज़ामिया अहम है। और अगला हम लिखेंगे, मैदानी खेल और नशिस्ती खेल के माबैन फ़र्क वाज़ेह कीजिए।
इसका आंसर इस तरह से लिखेंगे, एक साइड में डालेंगे मैदानी खेल और एक साइड में नशिस्ती खेल, और नंबर एक के बाद एक पॉइंट वाइज लिखते जाएंगे। मैदानी खेल मैदानी खेल मैदान में खड़े रहकर खेले जाते हैं, जबकि नशिस्ती खेल बैठकर खेले जाते हैं। मैदानी खेलों के लिए कसरत और महारत की ज़रूरत होती है, जबकि नशिस्ती खेलों के लिए निस्बतन कम कसरत और महारत की ज़रूरत ज़्यादा होती है। मैदानी खेलों के लिए जिस्मानी सलाहियत और ताकत की ज़रूरत होती है, जबकि नशिस्ती खेलों में जिस्मानी सलाहियत और ताकत की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। मैदानी खेलों में कबड्डी, हॉकी, खो खो, क्रिकेट वगैरह शामिल है। नशिस्ती खेलों में शतरंज, कैरम, चौसर, ताश वगैरह शामिल है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, यहाँ आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर सौ मुकम्मल होता है। अब यहाँ से देखिए सियासियात का। इससे पहले हम आपको बता दें कि हम डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दी गई है, जो भी हमने क्लास टेन के क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो सवाल नंबर छः देखिए, दर्ज ज़ैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर दोबारा लिखिए। पहला है, महाराष्ट्र में मकामी हुकूमती इदारों में ख़वातीन के लिए खाली जगह नशिस्तें महफूज रखी गई है। कितनी? पचास। पचास नशिस्तें महफूज रखी गई है। नेक्स्ट है, ज़रूई पैदावार बढ़ाने और अनाज के मामले में खुद कफील होने के लिए खाली जगह लाया गया है, सब्ज़ इनकलाब। सवाल नंबर सात, मंदरजा ज़ैल बयानात सही है या गलत वजूहात के साथ लिखिए कोई दो। हक मालूमात की वजह से हुकूमत के कामकाज में राजदारी बढ़ गई है, इसका जवाब लिखना है आपको। बयान गलत है। जमहूरियत को मज़ीद मुस्तहकिम होने के लिए और शहर शहरों और हुकूमत के बाहमी एतमाद में इजाफ़े के लिए शहरियों को ये मालूम होना चाहिए कि हुकूमत क्या कर रही है। दूसरा पॉइंट लिखेंगे आप, इस हक की वजह से अच्छी हुकूमत की खसूसियात शफा शफाफियत और ज़िम्मेदारी अमल में आती है और हुकूमत के काम काज के अया खुले होने में मदद होती है, यानी कोई काम छिपा नहीं रहता। इस तरह हक मालूमात की वजह से हुकूमत के कामकाज में राजदारी का उंसर कम हो गया है। सेकंड है, इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के दौरान ज़ाब्ता इखलाक नाफिज करता है। ये बयान सही है या गलत लिखिए और इसकी वजह बताइए। इसका जवाब आप इस तरह से लिखेंगे कि ये बयान बिल्कुल सही है। वजह, इलेक्शन कमीशन की वजह से इलेक्शन आज़ादाना तरीके से और गैर जानिबदारा तरीके से लिए जाते हैं। इलेक्शन के दौरान गलत कामों से रोका जा सकता है। आम वोटर बेवकूफ़ होकर वोट दे सकती है, इसलिए इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के दौरान ज़ाब्ता इखलाक नाफिज करता है। थर्ड है अपना, तीसरा है, जमहूरियत में तहरीकों को बड़ी अहमियत हासिल है। ये बयान सही है या गलत बताइए।
तो आप लिखेंगे कि ये बयान सही है और जवाब इज्तिमाई मसाइल के ख़ात्मे के लिए एक और कई अफराद मुंतज़िम होकर इज्तिमाई तौर पर एहतजाज करते हैं। तहरीक के बढ़ते हुए असरात की वजह से हुकूमत को इस पर तवज्जो देनी पड़ती है। हुकूमत के फ़ैसलों और पॉलिसियों की मुखालफत करने के लिए तहरीक चलाई जाती है। जमहूरी तर्ज़ हुकूमत ही अब में अवाम को मुखालफत करने का हक़ होता है। इस वजह से जमहूरियत में तहरीक को बड़ी अहमियत हासिल है। क्वेश्चन नंबर आठ है, मंदरजा ज़ैल इस्तिलाहात की वजाहत कीजिए। कोई एक करना है, दोनों बताएंगे। और ये आपके दरसी किताब में ये सवालात नहीं दिए हुए हैं, लेकिन आपके सबक से हमने इसके जवाब लिए हैं। पहला है इलाकाई पार्टी। तो देखिए इसका आंसर यहाँ मौजूद है। अपने इलाके की इनफरादियत के को बाइस फ़ख्र समझना और इसकी तरक्की के लिए हुसूल इक़्तिदार के मुकाबले में उतरने वाले सियासी गिरोह को इलाकाई पार्टी कहते हैं। इनका असर अपने अपने इलाकों तक महदूद होता है। इसके बावजूद ये अपने इलाके में मौसर किरदार अदा करते हुए कौमी सियासत पर अपनी छाप छोड़ जाते हैं। इलाकाई पार्टियाँ इलाकाई मसाइल को फ़ौकियत देती है। अपने इलाके को तरक्की देने के लिए सिर्फ इख्तियारात हासिल करने की बजाय खुद मुख्तियार मुख्तारी ज़रूरी मालूम होती है। इलाकाई पार्टी वफाकी मरकज़ हुकूमत के साथ तआवुन करते हुए अपनी खुद मुख्तियारी को बरकरार रखने की कोशिश करती है। और नेक्स्ट है सारिफ़ीन की तहरीक। इसका भी आंसर दरसी किताब से ही हमने लिया है। उन्नीस सौ छियासी में तहफ़्फ़ुज़ सारिफ़ीन कानून वज़ा किया गया। इसके बाद सारिफ़ीन की तहरीक का आगाज़ हुआ। इस तहरीक के मकासिद वसी है। मकास समाज का हर तबका सारिफ होता है। निज़ाम मईशत में तब्दीली और समाजी निज़ाम के बदलने की वजह से सारिफ़ीन मुतासिर होते हैं। उन्हें मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना करना पड़ता है, जैसे मिलावट, चीज़ों की बढ़ाई, बढ़ती हुई कीमतें, वज़न और नाप में फ़रेब दी गई फ़रेब दही वगैरह। इस किस्म के धोखेबाजी से ग्राहकों को महफूज रखने के लिए सारिफ़ीन की तहरीक वजूद में आई। दो नंबर का है तो ज़्यादा बड़ा लिखना नहीं है। बी देखिए, मंदरजा ज़ैल तसव्वुराती खाका मुकम्मल कीजिए, कोई एक। दो खाके दिए हुए तो कोई एक करना है, दोनों बताएंगे। ख़वातीन से मुतालिक कवानीन, ख़वातीन से मुतालिक जो भी कानून बनाए गए थे उसके मुतालिक यहाँ आपको लिखना है चौकोन में। तो देखिए इस तरह से आप जवाब लिखेंगे। पहले तो बाप और शौहर की जायदाद में मसावी हक, ख़वातीन का कि जो कानून बनाए गए थे ख़वातीन के लिए उसमें क्या था? पहला, बाप और शौहर की जायदाद में मसावी हक, घरेलू तशद्दुद के मुखालिफ कानून, जहेज़ मुखालिफ कानून और जिनसी इस्तेहसाल से तहफ़्फ़ुज़ का कानून। ये चार आप चौकोन में लिखेंगे। दूसरा तसव्वुराती खाका है भारत की आदिवासी तहरीक। आपको तो आपने पढ़ा ही होगा, छोटा नागपुर, महाराष्ट्र, बिहार और उड़ीसा में जो उनकी तहरीक, उनके मुतालिक आपको यहाँ लिखना है चौकोन में।
तो देखिए, छोटा नागपुर में कोलाम, बिहार में संथाल, उड़ीसा में गोंड और महाराष्ट्र में कोली, ये उसका आंसर है। सवाल नंबर नौ है, मुख्तसर जवाब लिखिए कोई एक, दोनों बताएंगे इंशाल्लाह। पहला देखिए, इंतखाबी हलकों की तश्कील नौ की मालूमात लिखिए। इसका जवाब लिखेंगे आप इस तरह से। विधानसभा और लोकसभा के इंतखाब के लिए हल्का इंतखाब तश्कील देना इलेक्शन कमीशन का काम है। गांव से शहर की तरफ नकल व मकानी होने के सबब किसी हल्के इंतखाब में राय दहिंदगों की तादाद घट जाती है तो बाज़ औक़ात बढ़ जाती है। इस सबब से इंतखाबी हलके मुतवाज़न नहीं रह जाते। इस वजह से इंतखाबी हलकों की तश्कील नौ करनी पड़ती है, यानी इसको फिर से करना पड़ता है। और फोर है हमारा, हल्के इंतखाब बनाने और इनकी तश्कील नौ करने का काम इलेक्शन कमीशन की हदबंदी कमेटी करती है। और आपका लास्ट क्वेश्चन है, सियासी पार्टियों की इम्तियाज़ी खसूसियात वाज़ेह कीजिए। जवाब लिखेंगे, सियासी पार्टियों की इम्तियाज़ी खसूसियात दर्ज ज़ैल है। सियासी पार्टियों का अव्वलीन मकसद इलेक्शन की तवस्सुत से इक़्तिदार हासिल करना होता है। दूसरा, हर सियासी पार्टी का मखसूस नज़रिया पॉलिसी होती है। हर पार्टी अपने नज़रिए के मुताबिक अपने प्रोग्राम पर अमल दरामद करती है। इलेक्शन में अक्सरियत हासिल करने वाली पार्टी हुकूमत बनाती है, जबकि अक्सरियत हासिल करने में नाकाम होने वाली पार्टी अपोजिशन पार्टी की हैसियत से काम करती है। सियासी पार्टी हुकूमत और अवाम के दरमियान राब्ते की कड़ी की हैसियत से काम करती है। इस तरह से आपको इसका जवाब लिखना है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेंगी अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने में। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।